हरे कृष्णा। आज हम Srimad Bhagavatam स्कंध तीन से अध्याय आठ प्रारंभ करने जा रहे हैं। इस अध्याय का शीर्षक है गर्भोदकशायी विष्णु से ब्रह्मा का प्राकट्य। अर्थात भगवान गर्भोदकशायी विष्णु से ब्रह्मा जी का कैसा, कैसे जन्म होता है, उस विषय में यह अध्याय है। श्लोक नंबर एक। मैत्रेय सत्सेवनीयो बत पूर्वंशो यल्लोकपालो भगवत्प्रधानः। बभूविथेहाजिता कीर्तिमालम् पदे पदे नूतनयस्य भीक्ष्णम्। मैत्रेयवाच सत्सेवनीयो बत पूर्वंशो यल्लोकपालो भगवत्प्रधानः। बभूविथेहाजिता कीर्तिमालम् पदे पदे नूतनयस्य भीक्ष्णम्। अनुवाद और तात्पर्य श्रील प्रभुपाद के द्वारा श्रील प्रभुपाद की जय। अनुवाद, श्री मैत्रेय मुनि ने विदुर से कहा, राजा पुरु का राजवंश शुद्ध भक्तों की सेवा करने हेतु योग्य है, क्योंकि उस वंश के सारे उत्तराधिकारी श्री भगवान के प्रति समर्पित है। तुम भी उसी कुल में उत्पन्न हुए हो और यह अद्भुत है कि तुम्हारे प्रयास से श्री भगवान की दिव्य लीलाएँ प्रतिक्षण नूतन से नूतनतर होती जा रही है। तो ये मैत्रेय मुनि विदुर जी के अनुरोध पर भागवत चर्चा कर रहे हैं, भगवान की गुणानुकीर्तन कर रहे हैं और वे कहते हैं कि जो विदुर जी जिस वंश में जन्म लिए हैं, ये वंश ऐसे वंश है जिनमें कई जनरेशन्स शुद्ध भक्त रह चुके भगवान श्री कृष्ण का। ऐसा जन्म बहुत दुर्लभ है कि हम भगवान कृष्ण के शुद्ध भक्तों के घर पर जन्म ले। पूर्व जन्म में कोई अगर बहुत सुंदर भक्ति करते हैं तब जाके ऐसा मौका मिलता है, या कोई अगर भगवान के प्रतिनिधि इस धरातल पर आते हैं तब जाकर ऐसा अपॉर्चुनिटी मिलता है। तो इसलिए विदुर जिस परिवार में जन्म लिया वो भगवान के शुद्ध भक्तों से भरा हुआ है, कई जन, कई जनरेशन्स से जनरेशन्स।
तो कई बार हमें ये चिंता होती है कि पुत्र पैदा नहीं हुआ तो पिंडदान कौन करेंगे, हमारा उद्धार कैसे होगा। भक्तों को तो ये चिंता नहीं होती है, लेकिन जनरली जो कर्मकांड को मानते हैं वो जानते हैं कि पिंडदान कितना आवश्यक है उद्धार के लिए या श्राद्ध आदि करना पुत्र के द्वारा। तो इसलिए वो कामना करते हैं कि एक पुत्र संतान भी उत्पन्न हो जाए। लेकिन भगवत भक्त के लिए वो खुद ही खुद का उद्धार कर सकते हैं और खुद के साथ और भी कई लोगों का उद्धार कर सकते हैं। कृष्ण भक्ति में ऐसा शक्ति है कि आपको ये ज़रूरत नहीं है कि आपकी पुत्री है, पुत्र है या संतान भी नहीं है कि आपका उद्धार होगा कि नहीं होगा। वो सब कृष्ण अपने ऊपर जो है उसका उत्तरदायित्व लेते हैं। कृष्ण बड़ा पुराण में कहते हैं, यदि वातादि दोषेन मद्भक्ता मम न च स्मरेत् अहं स्मरामि मद्भक्ता नयामि परमं गतिम। यदि बात पित्त आदि दोष के कारण मृत्यु के समय मेरा भक्त मेरा स्मरण नहीं भी कर पाए, मैं मेरे भक्त का स्मरण करूंगा और उसको परम गति प्रदान करूंगा। तो हमारा जो उत्तरदायित्व है वो मनुष्य रूप में यह है कि हम हर दिन भगवान के नाम का जप करें। कलयुग में आप बहुत बड़ा तपस्या नहीं कर सकते हैं, आपका शरीर बीमार हो जाएगा। जैसे युधिष्ठिर महाराज के समय में सब लोग व्रत करते थे एकादशी का और हर व्रत निर्जल करते थे, लेकिन कलयुग में लोगों में इतना शक्ति नहीं है इतनी तपस्या कर सके। और ऐसे अनेक कार्य हैं, जैसे वो कितना वनवास ही उन्होंने कितने साल बिताया, राजमहल से सीधा वन में वास, कितना मुश्किल होता है। और आज अगर कोई व्यक्ति जो शहर के फैसिलिटीज़ में रहते हैं, ऐसे जगह पे चला जाए जंगल में या ऐसे गांव में जहाँ फैसिलिटीज़ नहीं है, बिजली नहीं है या पानी नहीं है या नदी का पानी डायरेक्ट लेना पड़ेगा, पीना पड़ेगा, तो बीमार हो जाएगा। बहुत सिंपल उदाहरण है कि कोई अगर बहुत साल से बाहर के कंट्रीज़ में रह रहे हैं तो जब भारत आते हैं तो सबसे पहले सर्दी जुकाम लग जाता है, क्योंकि वो नहीं उसको एडजस्ट कर पाते हैं। तो ये हालत है कलयुग के लोगों का। तो बहुत ज़्यादा तपस्या नहीं कर सकते हैं। तो एक तपस्या में श्रील प्रभुपाद हमें कहते हैं, श्रील प्रभुपाद के जो शिष्यगण हैं वो भी हमें कहते हैं कि ये तपस्या करना है वो है हरे कृष्णा महामंत्र का ध्यान पूर्वक सोलह माला जप डेली और चार नियम का पालन।
दृढ़तापूर्वक चार नियम का पालन करना चाहिए। मांस नहीं खाना, ये तो है ही आसान सा, लेकिन उनके लिए आसान है जो खाते नहीं है। प्याज, लहसुन, मसूर दाल, ये तामसिक खाना है, नहीं खाना। और जो भी खाए वो कृष्ण को भोग लगा कर खाना, क्योंकि कृष्ण तामसिक आहार ग्रहण नहीं करते, सात्विक ग्रहण करते हैं। ये कितना बड़ा दृढ़ता चाहिए इसके लिए। जो भक्ति में आ चुके हैं उनको आसान लगता है, लेकिन ये जो नहीं आए हैं उनके लिए बहुत टफ है। या नशा नहीं करना, नशा में चाय, कॉफी, कैफीन वाली कोई चीज़ नहीं लेना। निकोटीन, कैफीन, जैसे चाय में निकोटीन होता है बहुत कम परसेंट में, जहर जहर ही है, कम परसेंट में हो या ज़्यादा हो, नशा नशा ही है, तो कैफीन नहीं लेना। आजकल तो बहुत सारा जो है हेल्थ कॉन्शियस हो रहे हैं लोग, तो कैफीन नहीं लेते हैं, लेकिन जो आप स्पिरिचुअल करते हैं वो हेल्थ के लिए ऑटोमेटिकली बहुत हेल्पफुल होता है। जुआ नहीं खेलना, बहुत ज़्यादा शेयर मार्केट में इधर उधर जब वो दिमाग लगाते हैं, लॉटरी का टिकट खरीदते हैं, तो उस मन का शांति नष्ट हो जाता है, जिससे भक्ति नहीं होगी। और अवैध यौन संबंध पूर्णतया मना है, शादी से पहले, विवाह से पहले और विवाह के बाद भी एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर नहीं करना है। या बहुत ज़्यादा ऐसा जीवन हमें नहीं बिताना है जो जैसे कि चोरी का पैसा हो या बेईमानी का पैसा हो, ये सब। तो भक्तों का जीवन ऑटोमेटिकली बहुत प्योर हो जाता है, तो पवित्र हो जाते हैं। तो इसलिए शुद्ध भक्तों का संगति के लिए हमें रोज प्रार्थना करना चाहिए भगवान से। ज़रूरी नहीं है कि आप शुद्ध भक्त के परिवार में जन्म लिए हैं तभी आप भगवत धाम जाएंगे। जन्म लेकर भी जन्म से महान कोई नहीं होता है, कर्म से महान होता है, गुणों से महान होता है। जन्म शुद्ध भक्त में लो कोई भी, लेकिन अगर वो भक्ति ना करे तो तो वो नरक ही जाएगा। पुलस्त्य मुनि है लेकिन असुर के पिता है, तो असुर लोग भक्ति नहीं करते। तो भक्त का संतान भक्त ही होगा, इसका भी कोई गारंटी नहीं है। और इसके लिए अगर बहुत ज़्यादा कोई परेशान होंगे तो उनकी मन की शांति नष्ट हो जाएगी। तो ये कहा नहीं जा सकता है कि कौन किस कर्म से जन्म लिया है। तो इसलिए ऐसा वंश या ऐसा भक्त मिलना हमारे जीवन में जो भगवान के प्रति समर्पित है, ये बहुत ही आश्चर्य की बात है और ये भगवान की महान कृपा है कि अगर ऐसा हो रहा है। और ये भी बता रहे हैं विदुर जी से मैत्रेय मुनि कि आपके आने से, क्योंकि आप इतने महान वंश है जहाँ शुद्ध भक्त है, जो कृष्ण के प्रति पूर्णतया समर्पित भक्त है, आपके आ जाने से जो ये दिव्य लीलाएं मैं गुणानुकीर्तन कर रहा हूँ भगवान के, ऐसा लग रहा है नूतन से नूतन, नया से नया होता जा रहा है। ऐसे कोई भी नई चीज़ आपको बहुत एक्साइटमेंट रहता है, आपको अच्छा लगता है ना कोई नई चीज़ जो आपके पसंद की हो, लेकिन पुराने हो जाते तो इतना एक्साइटमेंट नहीं रहता है।
तो मुझे याद है मेरे पर्सनल लाइफ से कि जब बहुत छोट छोटी थी मैं और मेरा भाई तो हम लोग बहुत जिद किया कि हमें कैरम बोर्ड चाहिए। जब आया तो हम खूब खेलते थे, गर्मियों की छुट्टी थी तो खूब खेलते थे, खूब खेलते, पर खेल खेल के इतना उब गया कि बाद में ऐसे कहीं भी पड़ा रहता था, हम मुश, मुश्किल से खेलते थे या खेलते ही नहीं थे। तो नया नया में लेकिन जो एक्साइटमेंट है वो हमें स्मरण रहता है कि कितना एक्साइटमेंट होता है नई चीज़ प्रा, प्राप्त करने का, है ना, कोई भी। लेकिन भौतिक चीज़ों में वो पुरानी हो ही जाती है। जैसे कोई आ, किसी का शादी तय होता है, बहुत सुंदर, एक सुंदर सुशील और पढ़ी लिखी अच्छी लड़की से होती है, तो बहुत बहुत उत्साहित होते हैं कि वाह कितना बढ़िया घर में रिश्ता हो गया। लेकिन बाद में जब आ, समय बिताते हैं उसके बाद इतना वैल्यू वो नहीं दे पाते हैं हर कोई। तो कहने का मतलब है कि भौतिक जगत में आपके जो स्वाद है वो कम होता जाता है, लेकिन आध्यात्मिक जगत में वो स्वाद और नया से नया, नवीन से नवीन होता जाता है। तो यही बता रहे और ऐसा अगर शिष्य मिले, ऐसा अगर सुनने वाला मिले जो इतना उत्साहित और इतना श्रद्धापूर्वक और ध्यानपूर्वक, दो क्वालिफिकेशन चाहिए भगवान के बारे में श्रवण करने के लिए कि श्रद्धापूर्वक श्रवण करना है और ध्यानपूर्वक श्रवण करना है। कोई ऐसा मिले तो कैसा लगता है कि नया आस्वादन लगता है। तो श्री मैत्रेय मुनि ने विदुर को धन्यवाद दिया इसलिए, उनके उत्साह के कारण, उनके शुद्ध भक्ति के कारण, और उनके वंश की ख्याति का प्रशंसा भी किया, क्योंकि उनका वंश भगवत भक्तों से भरा हुआ है तो महिमा मंडित है। अभी भी देखिए कोई एक जन, जैसे कोई एक जन भक्ति में जुड़ते हैं तो उनको देख के उनके परिवार के सब लोग जुड़ जाते हैं, यानी वो सारे परिवार पूर्वजों ने भक्ति करके ही आए हैं, उन पर भगवान की भक्तों की इसलिए कृपा हुई है, तो सारे परिवार भक्त हो जाते हैं और वैष्णव गुरु से वो दीक्षित हो जाते हैं। ये बहुत बड़ी बात है, पूरा परिवार अगर भक्त हो जाए। लेकिन पूरा परिवार भक्त चाहे ना भी हो, अगर हमने भक्ति किया है तो हमें अपनी भक्ति में दृढ़ रहना चाहिए, भले ही कितना ताना सुनना पड़े, कितना ही लोग हमें कुछ भी सुनाए, भक्ति नहीं छोड़नी चाहिए। जैसे आपको कोई आके 500 करोड़ दे दे और 500 करोड़ देने के बाद आपको थोड़ा सा खड़ी खोटी सुना दे, तो आप बोलेंगे ठीक है खड़ी खोटी सुना दो, कोई बात नहीं, 500 करोड़ दिया है, बस ये वापस मत मांगना। तो इससे कई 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 अनलिमिटेड गुना इम्पॉर्टेंट है हरि भक्ति, कृष्ण भक्ति। कृष्ण भक्ति अगर हमें मिल गया और जिन भक्तों भक्तों के द्वारा या गुरु के द्वारा कृष्ण भक्ति हमें मिला है, कभी-कभी हम उनके आज्ञा का पालन नहीं कर पाए या किसी भक्त से हमारा अनबन भी हो गई, तो इससे हमें बुरी भावना पैदा नहीं करना, हमारे विचारों को हमेशा शुद्ध रखना है। ये बहुत इम्पॉर्टेंट है, ये मन की तपस्या है। इसके बिना भक्ति में प्रगति नहीं हो सकती है कि कोई भक्तों के प्रति बुरी भावना रखे और भक्ति में प्रगति करे, ये संभव नहीं है। इसलिए भक्तों के प्रति कभी भी, भगवान के प्रति कभी भी हमें बुरी भावना नहीं रखनी चाहिए।
तो यहाँ पे श्रील प्रभुपाद जी लिखते हैं तात्पर्य में, चूँकि वे लोग निर्विशेष ब्रह्म या स्थानीय परमात्मा के प्रति अनुरक्त ना होकर सीधे भगवान अर्थात पूर्ण पुरुषोत्तम से जुड़े थे, अतएव वे भगवान एवं उनके शुद्ध भक्तों की सेवा करने के योग्य थे। तो सेवा करने के योग्य कौन होते हैं? जो भगवान से, भगवान के प्रेमी भक्त होते हैं। एक्चुअली कहने का तात्पर्य है कि भगवान के धाम जाने के लिए वही लायक होते हैं, योग्य होते हैं। और बहुत इम्पोर्टेंट है कि हम भगवान की महिमा का गुणगान करें और दूसरों तक भी पहुंचाएँ, ताकि उनको भी भगवत धाम मिले। हम अकेले क्यों जाएँ भगवत धाम? ये तो बहुत सेल्फिश मोटिव होगा ना। तो ऐसे श्रद्धालु जो आपके पास आते हैं, आपसे सीखना चाहते हैं, तो उनको स्वागत करना चाहिए और उनको भगवान के बारे में जो भी आपने प्रामाणिक गुरु से श्रवण किया है वो बताना चाहिए, जो मैत्रेय मुनि अभी कर रहे हैं। मैत्रेय मुनि ने ये भागवतम स्वयं व्यासदेव के पिता पराशर मुनि से श्रवण किया था, उनके गुरु हैं। तो उन्होंने विदुर की संगति को अति वांछनीय माना। तो ऐसे भागवत श्रवण करने वाला विदुर को प्राप्त होकर उन्होंने अपने आप को बहुत सौभाग्यशाली माना, क्योंकि ऐसी संगति से मनुष्य की भक्तिमय सेवा की सुषुप्त प्रवृत्तियां त्वरित हो जाती है। श्लोक नंबर दो। सोऽहं नृणां क्षुल्लसुखाय दुःखं महद्गतानां विरमाय तस्य प्रवर्तये भागवतं पुराणं यदाह साक्षात् भगवान् ऋषिभ्यः। अनुवाद और तात्पर्य श्रील प्रभुपाद के द्वारा। श्रील प्रभुपाद की जय। अनुवाद। अब मैं श्री भागवत महापुराण से प्रारंभ करता हूँ, जिसे श्री भगवान ने प्रत्यक्ष रूप से महान ऋषियों से उन लोगों के लाभार्थ कहा था जो अत्यल्प आनंद के लिए अत्यधिक कष्ट में फंसे हुए थे। कितना महत्वपूर्ण है ये श्लोक कि प्रारंभ किससे कर रहे हैं? सबसे अग्रगण्य पुराण, महापुराण श्रीमद् भागवतम से ये कथा जो है प्रारंभ हो रही है। और भगवान ने क्यों दिया है श्रीमद् भागवतम, किसके लाभार्थ के लिए? जो अति अल्प आनंद के लिए, थोड़े से आनंद के लिए बहुत सारा कष्ट में फंसे हुए हैं। अभी न्यू ईयर आ रहा है, हम सब लोग विश करेंगे हैप्पी न्यू ईयर, पर एक साल कंप्लीट होने के बाद आप काउंट कीजिएगा कि कितना दिन हैप्पी गया और कितने सारे स्ट्रगल या दुख आया। बहुत बड़ा अंतर होगा रेशियो में, क्योंकि इस भौतिक संसार का नाम है दुखालयम अशाश्वतम। यहाँ पे हमें दुख को, कष्ट को सहन करते हुए भक्ति में आगे बढ़ते जाना है। लेकिन लोग क्या करते हैं, कष्ट को सहन करते हैं और भौतिक जगत में ही आगे बढ़ने में लगे होते हैं। भले ही उम्र हो जाए तो भी भगवान की भक्ति नहीं करते, भगवान पर विश्वास नहीं करते। ये बहुत बड़ा दुर्भाग्य है। इससे तो हमारा आत्मा का हनन हो जाएगा। आत्मा का हत्या नहीं कर सकते, लेकिन एक प्रकार का हत्या है, क्योंकि हम आत्मा हैं और हम अपने आप को ना पहचान कर, अपने आप को शरीर मानकर, हम भक्ति ना करते हुए केवल शरीर के कार्य कर रहे हैं। आत्मा की गति फिर कैसी होगी? आत्मा की गति के बारे में कुछ भी नहीं किया तो कितना समय बर्बाद हो गया। तो इसलिए दोनों को बैलेंस बना के चलना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अति अल्प आनंद के लिए बहुत कष्ट में फंसना कोई बुद्धिमानी का बात तो नहीं है। तो मैत्रेय मुनि ने श्रीमद् भागवतम के विषय में बोलने का प्रस्ताव रखा, क्योंकि भागवतम ऐसा है जैसे कि आप अंधेरे में हैं और आपको टॉर्च लाइट मिल गया। भौतिक जगत अंधकारमय है, अविद्या से पूर्ण है। यहाँ पे लोग आपको भक्ति के लिए मोटिवेशनल स्पीकर नहीं मिलेंगे, भौतिक चीज़ों के लिए मिलेंगे आपको। तो इसीलिए मानव समाज की समस्त समस्याओं के समाधान के लिए भगवान ने हमें श्रीमद् भागवतम प्रदान किया और ये भी बताया कि गुरु शिष्य परंपरा से ये ज्ञान को स्वीकार करने से आपको समझ आ जाएगी। जो भाग्यशाली है केवल वही श्री भगवान के शुद्ध भक्तों की संगति में श्रीमद् भागवतम सुनने का सुअवसर प्राप्त करते हैं। तो कितना इंपॉर्टेंट बात कहा है यहाँ पे कि भाग्यशाली व्यक्ति ही केवल जो है श्रीमद् भागवतम का श्रवण कर सकते हैं, ये अवसर उन्हीं को प्राप्त होता है। तो जीवन का जो मिथ्या धारणा है कि हम भौतिक भौतिक कार्य करेंगे, भौतिक जगत में आगे बढ़ेंगे, ये करेंगे तो ये फल प्राप्त होगा, इसको बोलते हैं सकाम कर्म। लेकिन शास्त्र सकाम कर्म करने वालों को मूर्ख बोलते हैं कि ये फल की इच्छा से जो कार्य में लगे रहते हैं, फिर वो डिप्रेशन, फ्रस्ट्रेशन, एंजाइटी होता है। कर्तव्यों का पालन करना चाहिए लेकिन निष्काम भाव से, भगवान के प्रति समर्पण के भाव से। तो इससे क्या होगा, व्यक्ति मुक्त हो जाएगा। लेकिन ये जो मिथ्या भ्रांति होता है कि ये मैं शरीर हूँ और शरीर के संबंधी मेरा है, तो इस भ्रांति इतनी प्रबल होती है कि मनुष्य श्री भगवान की बहिरंगी शक्ति के अधीन जन्म जन्मांतर कष्ट उठाता रहता है। लेकिन अगर किसी भी तरह से वो ग्रंथ भागवत के प्रति श्रद्धा उत्पन्न कर लेते हैं और ग्रंथ भागवत को जानने वाले महाभागवत से श्रवण करते हैं तो वो भौतिक पाश से मुक्त हो जाते हैं। श्लोक नंबर तीन और चार हम पढ़ने जा रहे हैं। आसीनमुर्व्यां भगवन्तमद्यं सङ्कर्षणं देवमकुण्ठसत्त्वम् विवित्सवस्तत्त्वमतः परस्य कुमारमुख्या मुनयोन्वपृच्छन्। स्वमेव धिष्ण्यं बहुमानयन्तं यद्वासुदेवाभिधमामनन्ति।
प्रत्यक्धृताक्षाम्बुजकोशमीशं दुन्मीलयन्तं विबुधोदयाय। मैत्रेय मुनि कहते हैं, कुछ काल पूर्व तुम्हारी ही तरह, यानी विदुर मुनि की तरह, विदुर जी की तरह ही कुमार संतों में प्रमुख चार कुमार हैं, ब्रह्मा के पुत्र हैं, सनक, सनंदन, सनातन, सनत कुमार। तो इन चारों कुमारों में प्रमुख जो है वो सनत कुमार है। तो सनत कुमार ने अन्य महर्षियों के साथ जिज्ञासावश ब्रह्मांड की तली में स्थित भगवान संकर्षण से भगवान वासुदेव विषयक सत्यों के बारे में पूछा था। संकर्षण कौन है? स्वयं बलराम है। कृष्ण ने, कृष्ण से ही बलराम का विस्तार होता है। कृष्ण और बलराम में कोई डिफरेंस नहीं है। कृष्ण सेव, सेव्य भगवान है, बलराम सेवक भगवान है, बस इतना डिफरेंस है। क्योंकि कृष्ण ही हमें बता सकते कि उनका किस प्रकार से सेवा किया जाए। तो बलराम सेवक भगवान है, बस रंग में अंतर है। बलराम आपको गोरे दिखेंगे, कृष्ण थोड़े वो श्यामल वर्ण के, सेम है, एक ही बात है। लेकिन हर लीला में वो भगवान की सेवा करते हैं बलराम जी। कृष्ण बलराम, राम लक्ष्मण, लक्ष्मण सेवा करते हैं। और जब नारायण शयन करते हैं, भगवान विष्णु शयन करते हैं, तो शेषनाग के रूप में जो है सेवा करते हैं भगवान की। तो वही संकर्षण है, बलराम जी, शेषनाग जी, वही है संकर्षण। तो सनत कुमार ने संकर्षण, भगवान संकर्षण से पूछा और भगवान संकर्षण ने ये भागवत का ज्ञान जो है, हमारे चार परंपरा है, वैष्णव चार परंपरा, जिससे दीक्षा लेने के लिए पद्म पुराण कहते हैं हमें, और तभी वो प्रामाणिक माना जाता है। तो उसमें से संकर्षण भगवान से ज्ञान प्राप्त किया, या संकर्षण भगवान प्रभु है भगवान शिव जी के भी। तो वो जो राम जपते हो, राम एक्चुअली बलराम जी है। और ऐसे भी भगवान के सारे जो विस्तार होता है, अवतार होता है, वो बलराम जी से होता है। तो संकर्षण उनके भी प्रभु है, और इसीलिए भगवान संकर्षण यानी अनंत शेषनाग, उनके स्मरण के लिए, अपने प्रभु के स्मरण के लिए भगवान शंकर अपने गले में सर्प धारण करते हैं, क्योंकि वो सर्प रूप में है ना अनंत शेषनाग। उसी तरह सनत कुमार और चारों कुमारों का भी जो गुरु है वो संकर्षण भगवान है, बलराम अनंत शेषनाग। तो सनत कुमार उनसे पूछते हैं वासुदेव कृष्ण के बारे में जानने के लिए।
चार नंबर श्लोक में कहा गया है कि उस समय भगवान संकर्षण अपने परमेश्वर भगवान श्री कृष्ण का ध्यान कर रहे थे, जिन्हें विद्वजन भगवान वासुदेव के रूप में सम्मान देते हैं। तो भगवान का ध्यान कर रहे थे। किंतु महान विद्वान मुनियों की उन्नति के लिए, क्योंकि सनत कुमार ने प्रश्न पूछा तो उन्होंने अपने सुंदर कमलवत नेत्रों को कुछ कुछ खोला और बोलना शुरू किया। श्लोक नंबर पाँच। आप देखिए इसमें भगवान के ध्यान में थे, लेकिन जैसे ही किसी ने कुछ प्रश्न पूछा, प्रचार का मौका मिला तो तुरंत उनको प्रचार किया कल्याण के लिए लोगों की। तो ऐसे होते भक्त। भक्त केवल अपना माला लेके ही जो है अपना जप करके तो उद्धार हो जाएगा, भगवत धाम चले जाएँगे। लेकिन अपने बारे में चिंता नहीं करते, दूसरों के बारे में भी करते। कोई अगर उनको प्रश्न पूछे भगवान के बारे में श्रद्धापूर्वक तो वो उनको बताते हैं, समय निकालते हैं ऐसे लोगों के लिए। श्लोक नंबर पाँच। स्वरधुन्नुदार्द्रे स्वजता कलापे रूपस्पृशन्ता चरणोपधानम्। पद्मं यदर्चन्त हि राजकन्याः सप्रेम नानाबलिभिर्वरार्थः। अनुवाद और तात्पर्य श्रील प्रभुपाद के द्वारा, श्रील प्रभुपाद की जय। अनुवाद। चूँकि मुनिगण गंगा नदी के माध्यम से उच्चतर लोकों से निम्नतर भाग में आए थे, फलस्वरूप उनके सिर के बाल भीगे हुए थे। मुनिगण मतलब ये जो चार कुमार है, ब्रह्मा के चार पुत्र है, सनक, सनंदन, सनातन, सनत कुमार। तो सत्यलोक ब्रह्मलोक है, ये गंगा नदी ही ऐसी नदी है जो सबसे ऊपर के लोक से सबसे नीचे के लोक तक भी बहती है, पवित्र करते हैं सबको। कृष्ण के चरणामृत है ये। तो जो भी कृष्ण के ये चरणामृत यानी गंगा जी के जल को अपने सर में लगाते हैं, धारण करते हैं, वो कृष्ण के चरण का ही स्पर्श करते हैं। तो जब भी हम गंगा किनारे जाएं, सबसे अच्छा हमें स्नान करना चाहिए। अगर आपने स्नान नहीं भी किया है तो गंगा जल को अपने सर पर लगाना चाहिए, तो इससे कृष्ण के चरण का स्पर्श हो जाता है और उनको कृपा मिलती है, उनका सारा पाप नष्ट हो जाता है। वो तो बाय डिफॉल्ट होता है, और उसके अलावा भी उनको भगवान की भक्ति का जो है अपॉर्चुनिटी मिलती है। तो इसलिए क्योंकि उन्होंने वो लोग गंगा नदी से आए थे सीधा, तो इसलिए बाल उनके भीगे हुए थे मुनियों के, चारों कुमारों के। और उन्होंने श्री भगवान के उन चरण कमलों का स्पर्श किया जिनकी पूजा नागराज की कन्याओं द्वारा अच्छे पति की कामना से विविध सामग्री द्वारा की जाती है। तो संकर्षण, जो भगवान संकर्षण है या अनंत शेषनाग है, उनकी पूजा नाग कन्याओं के द्वारा होती है। नाग कन्याएं जो है उनके प्रति आकृष्ट भी होते हैं, उनका स्वरूप देखकर, रूप देखकर।
और उनसे प्रार्थना करते हैं अच्छे पति के लिए, तो उनके चरण कमलों का उन्होंने स्पर्श किया। तो जो योगी होते हैं, योग शक्ति से ये संभव होता है, श्रील प्रभुपाद ने बताया है कि अगर हजारों मीलों तक कोई नदी प्रवाहित होता हो तो उसमें डुबकी लगाकर वो एक स्थान से तुरंत दूसरे स्थान में पहुंच सकते हैं नदी से। पर गंगा ही एकमात्र ऐसी नदी है जो पूरे ब्रह्मांड में प्रवाहित होता है और ये पृथ्वी में प्रवाहित पहले नहीं हुआ था। वो तो भागीरथ ने अपनी तपस्या से गंगा जी को यहाँ धरातल पर ले आए अपने पूर्वजों के उद्धार के लिए, और भगवान शंकर से प्रार्थना की तपस्या से उनको भी संतुष्ट किया और आशुतोष शंकर से बोला कि गंगा जी को आप अपने जटा पर धारण करें, नहीं तो गंगा जी का कहना है कि वो सीधा पाताल में चली जाएगी, पृथ्वी में नहीं रुक पाएगी, इतना जो है उनका भार है। तो फिर वो धारण करते हैं शिव जी लोक कल्याण के लिए, और ये भगवान के चरणामृत हैं। तो यहाँ पे श्रील प्रभुपाद जी एक बात को बहुत अच्छे से बताते हैं, ये हमें समझना बहुत ज़रूरी है कि यदि कोई व्यक्ति गंगा में स्नान करते समय या समस्त पापों के धुल जाने के बाद फ्यूचर में अपने आप को पाप कर्मों से बचाते हैं तो निश्चित रूप से उनका उद्धार होता है। लेकिन अगर कोई नहीं बचाते हैं और गंगा में स्नान करने जाते हैं फिर आके पाप करते हैं, तो ये हाथी के स्नान जैसा है। हाथी पानी में जाते हैं, बहुत अच्छे से अपने सूंड से नहाते हैं, फिर तट पर आकर पूरे शरीर में मिट्टी डाल लेते हैं, तो क्या फ़ायदा हुआ उनके स्नान का। तो ऐसा ही है, पाप करते रहने से नहीं कुछ कल्याण होगा, उनको पाप को रोकना पड़ेगा। और ऐसे भी हमारा जो पाप करने का बीज है वो तभी नष्ट होता है जब हम भगवान कृष्ण की भक्ति करते हैं। भक्ति से ही नष्ट हो सकती है। श्लोक नंबर छः, मुहुर्गृणन्तो वचसानुरागः स्खलत्पदेनास्य कृतानि तज्ञः किरीटसाहस्रमणिप्रवीका प्रद्योतितुद्यामफणासहस्रम्। सनत कुमार आदि चारों कुमारों ने जो श्री भगवान की दिव्य लीलाओं के विषय में जानते थे, स्नेह तथा प्रेम से भरे हुए चुने हुए शब्दों से लय सहित श्री भगवान का गुणगान किया। तो चारों कुमार तो एक्सपर्ट है इन सब में कि वो लय के साथ सुंदर लय के साथ उन्होंने भगवान का ऐसे शब्दों को चुना भगवान के गुणानुकीर्तन के लिए, ताकि भगवान को प्रसन्न कर सकते हैं। तो उन दिव्य लीलाओं का जो है उन्होंने गुणगान किया। और उस समय भगवान संकर्षण अपने हज़ारों फनों को उठाए, अपने सिर की चमचमाती मणियों से तेज बिखरने लगे। तो अनंत शेषनागों का हज़ारों फना है और वो हज़ारों फनों में आ, सारे जो भौतिक ब्रह्मांड है उसे ऐसे धारण करते हैं जैसे सरसों का दाना हो, कोई भार नहीं है। और उनमें जो मणि है, सर्प में मणि होता है तो और अनंत शेषनाग है तो मणि तेज बिखरने लगे। भगवान को कभी कभी उत्तम श्लोक कहा जाता है क्योंकि भक्त जो होते हैं, जो शुद्ध भक्त होते हैं, प्रेमी भक्त होते हैं, वो उत्तम उत्तम जो चुने हुए शब्द है उसके द्वारा भगवान की गुणगान करते हैं। इसलिए कहा जाता है कृष्ण को उत्तम श्लोक। मधुर स्नेह तथा प्रेम उत्पन्न हुए बिना कोई भी व्यक्ति भगवान की स्तुति उत्कृष्ट ढंग से नहीं कर सकता। तो इसलिए प्रेम के बिना एक्चुअली हम भगवान का प्रॉपरली गुणगान नहीं कर सकते हैं। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। हरे कृष्णा।